आज हम लोग ऐसे सक्स के बारे में बात करेंगे जिसने अपनी लाइफ में कभी कोई चुनाओ नहीं लड़ा, वो ना तो कभी विधायक बना और ना ही कभी MP बना लेकिन फिर भी आप देखेंगे महराष्ट में मुंबई में एक लंबे सबय तक उसका राज जरूर रहा है आप देखें कि जो पावरफुल व्यक्ति होते थे, चाहे आप देखी मुकमंत्री हो या पिदान मंत्री हो, उसके सामने हमेशा जुकते रहें और आप लोग कुछ फोटो देखेंगे, पिक्चर देखेंगे, तो इसकी पावर का आप देखी कि अंदाजा आप लोग लगा सकते हैं आपकी स्क्रीन पर सामने दिखाई भी दे रहे हैं, यह आप सभी जानते हैं कि संजेदत थे, उनके पिताजी हैं और आप देखें कि इसमें आप लोगों को पिधान मंत्री मोदी साब देखने को मिल रहे होंगे, बर्तमान पिधान मंत्री और इस पिक्चर में आप देख रहे होगे एक तरफ आप लोग सरत पवार साहब को देख रहे हैं जो एक तरफ से आप देखे कि भारत की राजीती में काफी पाबरफुल बेक्ती माने जाते हैं दूसरी तरब आप लोग अटल विहारी बाच पर ही सापको देख रहे होंगे और आगे आप देखेंगी तो बर्टबान में महराष्ट की मुखमंत्री उधाउ ठाकरे सापको देख रहे हैं आप लोग और आपको बता दू कि बाल ठाकरे उधाउ ठाकरे के पिताजी थे और आप देखें कि एक और खुले हुए सक्स थे, जो उनके मन में आता था, बोल देते थे, किसी से कभी डरने की कोई बात ही नहीं होती थी, समझ रहे आप लोग, और इसलिए आप देखें कि उनके नाम पर एक मूवी भी बनाई गई, उस पर भी हम लोग बात करेंगे, और उस म एक उनका चर्चिद वाक काफी चर्चा में रहा है, सुर्खिया बटोरता रहा है, उनसे किसी ने इंटर्विव में पूछा था, अगर आप देश के पिदानमंत्री बनते हैं, तो सबसे पहले कौन सा काम करेंगे, तो उनका कहना था कि अगर मैं पिदानमंत्री बनूँग तो सबसे पहले कस्मीर को साब करूगा, और जो भी पाकिस्तानी बंगलादीसी भारत में आये हैं, उन पर मुकत्मा नहीं, चलेगा बलकि उन्हें गोली मार दी जाएगी, उन्हें बाहर निकाल दिया जाएगा, आप समझ रहे हैं, मतलब आप सूची कि पाकिस्तानी पाकि बात करें, तो बाला सहाब या हिंदू हिंदय, हिंदय समराट के नाम से भी आप लोग इन्हें जानते थे, और अगर हम लोग जन्म की बात करें, तो आप देखेंगे कि आजादी के पहले इनका जन्म भारत में हो चुका था, आप सभी जानते हैं कि 1947 में हमें आजादी मिल यानि कि उस समय वेटिस भारत था, यानि कि वेटिस के अंडर में थे, और अभी अगर हम लोग बात करें, तो आप देखेंगे कि महराष्ट आपको देखने को मिलेगा ये हैं, और इसकी राध्णानी की बात करें तो मंबई है, और अगर आप लोग इसे राज बनानी की ब लेगी और अगर हम लोग इनके पिता की बात करें बाला साहब ठाग रेगी तो केसव सीताराम ठाग रे इनके पिता जी का नम था और एक सामाजिक सुधारक थे और पत्कार थे इनके पिता और इनकी माता की बात करें तो रामा भाई इनकी माता का नम और अगर हम लोग इनके भाई की बाद करें, तो रमेश ठाकरें, सरीकांत प्रवोध पिर्वोधन कार ठाकरें, इनके भाईयों का नाम था, इनकी बहनों की बाद करें, तो पामा टिपनीज, सुधा सुले, सरला गड़करी, सुसील गुपते, सजीवनी, करिंदीकर, इनकी बहनों का नाम था, और इनके बेटी का नाव जैदियो ठाकरे को तो आप सभी जानते हैं एक राजनितिक के हैं एक बन जी फ्रोटो ग्राफर भी रहे हैं और इनकी पिसिद्धी का अगर हम लोग कारण की बात करें तो हिंदू और मराथी नेता की रूम में इने काफी पिसिद्धी मिली थी और पढ़ना भी मैंने देखे इनका एक वार इंटर्वीव सुन रहा था मैं किसी पत्कार देजस से पूछा कि अगर आप दियर पीते हों तो इन्होंने साब कहा कि हाँ पीता हूं मतलब आप देखे कि जो भी करते थे इनके अंदर दिखावा नहीं था वर्णा अधिक तर लोगों को आप देखे कि पबलिक में पूछेंगे तो वो मना कर देते हैं और बाद में वो आप देखेंगे कि उनके सोंके इस तरह के हैं उस तरह के हैं उनके मन में जो भी सवाल लाता था जो भी कोई कुछ भी उच रहा है काफी करीबी भी वाने जाते थे उनके और पसंदीदा हमिनेता की बात करें तो आप देखेगे अमिता बच्चन और नाना फाटेकर इनके काफी फैवरेट हमिनेता रहे और पसंदीदा संगीत कार की बात करें तो किसोर कुमार और लता मंगेस का रहे ब्यवसाई की बात करें तो आप देखें कि ये पत्कार भी रहे, कार्टोनिष्ट भी रहे, और भारतिये राजनेता भी रहे, लेकिन इनोंने कभी चुनाओ नहीं लड़ा अपनी पूरी जिंदिगी में, और इनकी राजनेतिक पाइटी की बात करें तो सिफसेना, इनकी राजनेतिक पाइटी थी, और आप सभी लोग देखते होंगे कि महराश्ट में काफी सक्री रहती है सिफसेना, अगर हम लोग कार्टोनिष्ट के इस रूब में इनकी करियर की बात करें, इनकी सम्पर की बात करें तो बाला साहम ने अंग्रेजी अकवार दा फ्रेस जन्रल में कार्टोनिष्ट की और बाला साथ हर अभीवार को Time of India अखवार में अपना लेग भी लिखते थे उसके बाद आप देखेंगे महराष्ट में एक मुवमेंट भी हुआ था और उसमें इनके युगदान की अगर हम लोग बात करें तो बाला साथ की पिताजी थे जो स्री किसा उठाकरे इन्होंने म महराष्ट मुवमेंट आंदोलन में सक्री ये कार करता थे और बाल ठाकरे ने अपने पिता किसा उठाकरे के साथ महराष्ट राजी की निर्माड में भासा की आधारप मुवमेंट में बहुत युगदान दिया था और उनके अकबार मारविक की आधारप मुंबई में गु उनका बिरोध करती रहते हैं ऐसा इने माना जाता था और राजमितिक सफर की अगर हम लोग बात करें तो आप देखें कि इस साल 1966 में बाला साब ठाकरे ने महराष्ट में सिप सैना नाम की अपनी खुद की एक हिंदूबादी संगठन की इस्थापना की थी के लिए उन्हें दिखावा करना बढ़ा वो साब मना कर देते थे कि जो इस तरह कोई धरव के लोग है तो उन्हें बोट ना दे आप देखते हैं कि कई हिंदूबादी नेता है जो अपने आपको सौप्ट दिखाने लगते हैं ठीक है? बाद में सिपसेना एक राजनेतिक पाइटी बन गी और उनकी इस पाइटी का निसान धनुस बान रखा और उनके ध्वच का कलर भगवा रंग रखा गया था और सिपसेना की इस थामना के बाद आप देखें कि बाला साहब अपने उत्तेजित करने वाले भास्रों से पूरे भारत में कापी सुर्खिया भी बटो रही और उत्तेजित बयानों से उनके खिलाब कई लोगों ने कोट में मुकद में भी चलाए यानि कि उन्हें परेशानियों का सामना भी करना पड़ा फिर भी आप देखें कि अंदर तक भारत में कॉंग्रेस पाइटी का एक तर्फा वर्चुस राह है और लेकिन साल 1905 में भारती जन्ता पाइटी और सिमसेना ने गठवंदन करकि भारत देश में विरोध बक्ष मलबूत कर दिया और दोनों पाइटी की भी समझोता हुआ और महराष्ट की राजन्तिक लड़ाई में दोरों पाइटी यां साथ खड़ी रही और एक लंबे समय तक आपने देखा हुगा कि बीजेपी भारती जन्ता पाइटी और सिमसेना साथ रही है तर आप देखें कि 28 जुलाई 1999 को भारती चुनाओ आयों उन्हें बार ठाकरे को नफरत और डर की राजनीती करने के कारण बोट डालने और चुनाओ रहने पर रोक लगा दी थी और आप देखें कि लगातार 6 साल तक राजनीती से दूर रहने के बाद बाला साथ ठाकरे ने 2005 में बोट डाना था तो इस तरह एक समस्तिया का उन्हें सामदाना भी करना बड़ा राज ठाकरे को लगता था कि बाला साथ ठाकरे के बाल सिपसेना का अध्यक्ष वही बनेगे लेकिन आप सभी जानते हैं कि उधाउ ठाकरे को पायटी का अध्यक्ष बनाये गया 2005 में और आप देखें कि राज ठाकरे बाल ठाकरे से नाराज हो जाते हैं और आप देखें कि उनसे अलग हो के राज ठाकरे सिपसेना से दूर हो कर साल 2006 में महराश्ट नव निर्मार सेना नामक एक पायटी का गठर करता है आप देखें एक और बात सामने आती है कि उधाउ ठाकरे को राजणीती में दिल्चस्मी नहीं थी और जो भी राजणीतिक हिस्तेदारी हुआ करती थी राजणीती में भाग लेने की कही पायटी की प्रिचारबसार की तो उसमें राज ठाकरे आगे रहा करते थे लेकिन आप सभी जानते इस बात को मुझे लगता है कि बाप के बाद आप देखे बेटे के हाथ में ही राजनितिक जो भी सक्ता होती है उसका विरासत जाती है इसका उधारन उत्तर पे देश में अभी हाली में आपने देखा हुआ सिपाल यानों काफी सक्रीर है लेकिन बाद में आपने देखा है कि सिपाल को राजनितिक विरासत नहीं हासल हो सकी और कई इसके उधारन आपको देखने को भी जाएगे देश में और उसके बाद राज ठाकरे भी उनके चाचा बाला साहब की तरह भाष्णों में बहुत एक तरह से ख़मरों में रहते हैं और उत्तेजित बयान करते रहते हैं और इसलिए कई लोगों ने उनके खिलाब भी कई बार मुकत में चलाये हैं और ऐसा भी माना जाता था यो लोग कहते थे और आप देखेंगे राश्ट ठाकरे साहब भी इस बात को सुईकारते थे कि उनके चाचा की चवी उनमें दिखती है यारी कि कोई हिंदू समराथ है तो बाव बाला साहब ठाकरे के बाद राश्ट ठाकरे है और राश्ट ठाकरे ने महाराष्ट नाउनेडवार सेना का अध्यक्च बने और बाला साहब के बाद उधाव ठाकरे सिप सेना के अध्यक्च बने और अगर हम लोग बिबाद की बाद करें तो आप देखें कि इन्हें पर काफी बिबाद भी रहें बाल के साथाकरे पर बिबादों से इनका काफी गहरान आता रहा है तो अपनी जीवन संखेस के दोरा जाती है रेखाओं के आधार पर वड़ावा देने के लिए उन्हें कड़ी आलोचना होने के बाद मी यह पीछे नहीं अटеп वरस on SSI सेन feelsanak की स्थापन के बाद उन्होंने मुंभई में दच्छर भारतियों के ख्लाब एक अभियाल सुरू है ता और जिसमें इस्थानी ये मराथी लोगों को नौकरी से बंचित रखा जाने लगा था क्योंकि उस समय मुंबई में दच्छे भारतिये कार करने लग गए थे और जिस्ते इस्थानी लोगों को रोजगार नहीं मिल पा रहा था उन्हें बेरोजगारी का सामना करना पड़ता था तो इन्होंने क्या किया कि उस समय अपने जो भी महराष्ट के लोग इस्थानी लोग थे उनकी आवाज उठानी शुरुकी उन्हें रोजगार दिलाने की बात की और तबी से आप देखें ये सुरुकियों में आने लगे फिर आप देखें कि 1979 में उन्हें महराष्ट करनाटक सीवा बिवात के सम्मद में गरपतार कर एरवाड़ा जेल भी दिया गया था यानि कि कुछ समय ने जेल में भी रहना पड़ा वह पाकिस्तान की कटर आलोचक भी थे और जिसके चलतें 1988 में उन्होंने गुलाम अली के एक गजल समारों को बादित भी किया हुआ था वर्स 1975 में उन्होंने इंद्रा गांधी द्वारा गोसित आपात काल का समर्थन किया जिससे राजनीती में हडकंब मच गया था और फिर आप देखें कि 1984 में उन्होंपवर विवन्डी में संपदाइक दंगे भड़काने का आरोप लगा था और जिसमें सत्रे वेक्ती मारे गए थे और सो से अधिक गायल हुए थे तो उस समय भी ये काफी सुर्कियों में रहे हुए थे फिर आप देखें कि बाबरी मश्चित बिद्धवन्स का सडेंद करने के लिए उनके खिलाब कई आरोप लगाये थे और आप देखें कि वेक उनका आपकी अदल्प में बाल ठाकने साब गये हुए थे और रजस्त तर्मा के द्वारे सवाल किया गया उनसे कि आपके लोग बाबरी मश्चित बिद्धवन्स में थे या नहीं थे तो उन्हें सुईका रहा है मतलब वो कभी आप देखें कि जूट मुझे लगता है कि उन्हें बोला ही नहीं आता था आप सुची कि उनसे कोई डारेक्ट सवाल करता था तो उन्हें डारेक्ट आंसर मिलता था आज की राजनेताओं कि तरह आप घुमा अफ्रा की बात करने की आदत नहीं थी ठीक है फिर आप देखें कि 1993 में मुंबे बिलाष्ट की बात और यह कहा जाने लगा कि बाल ठाक रही उन्हें से एक थे जिनोंने संबदायक हिंसा को उकसाया था फिर आप देखेंगे 1995 में उन्हें उन्हें बॉलीबुर्ड फिलिम मॉंबे की पिदारसन का विरोध किया था जो 1993 में मुंबई बंधमाकी की बात मुंबई में संबदायक दमगो पर आधारित थी और एक बार उनोंने सामना में उत्तर भारतियों पर कटाक्च करती हुए का एक बिहारी 100 बिमारी जिसके चलते नीतिस कुमार बिहार की तकाली मुंख मंत्री ने भारत की पिदार मंत्री को एक लेखिस सिकायत दर्च कराई थी और इस आपत्ती जनक टिपडी के कारण सिपसेना के उत्तर भारत पिरभारी जय भगवान गोयल ने इस्तिपा देते हुए सिपसेना को खानिस्तानी और आतंगवादी संगठन की परिभासा दी थी तो इस तरह की भी आप देखियो होता रहा है उनके द्वारा एपीजी अब्दुलकलाम भारत की जो समय की ततकाली राष्टपती थे उनका भी अम्मान किया गया था क्योंकि उन्होंने अबजल गुरु की मौत की सजाब पर कोई भी ओपचारिक जबाब नहीं दिया था तो आप देखिये कि उनके एक तरह से आलोचना की थी किनकी भारत की राष्टपती की फर आप देखिये कि 2007 में देरिक अखवार की एक साप्चातकार यानी की इंटर्व्यू में हिटलर की पिसंसा करने के लिए उन्हें कड़ी आलोचनाओं का सामना करना बड़ा था रूम में परिभासित दी थी जिसके चलते उन्हें गिरपदार भी किया गया था और वो है बिबादों में तबाए जब उन्होंने एक तमिल आतंके बादी संगटन LTT का समर्थन किया था और सामाजी कारकता अन्दाजारे उबाल ठाकरे की भाई रवेश ठाकरे में ने उनसे अधिक संपत्ती रखने का आरोप भी लगा हुआ था और CBI जाज की मांगभी की गई थी तो इस तरह की बाला साहब ठाकरे से विबाद भी जुड़े रहे और मुझे लगठा है की इस तरह की आप रहते हैं कोई आप देखे चर्चिन बेखती रहते हैं और इस तरह के कट्टर बेखती रहते हैं, तो विवादों का जुड़ना आपसे स्वभाविक सी बात हो जाती है, फिर बात आती है इनकी मित्तिव की, यानि की अंतिब समय की, तो अंतिब समय में आप देखें कि बाला साब को खराब स्वास्तों और सास लेने पे तकलीब के चलते, 25 जुलाई 2012 को मुमबई के लेलावती अस्पताल में भर्ति कराया गया था, और जहां चिकिसी है, आपनों के अनसार उनकी मौत हिदय की गद्धी रुक जाने से हुई थी, और समय आप देखें कि 17 नमंबर 2012 को सिवाजी पारक मुमबई में लाकों लोगों की भीड एक खटा हुई, और एक आवाज आती, बाला साहब ठाकरे, दूसरी ओर से लोग कहते अमर रहे, और उस दिर मुमबई जैसे बड़े सहर की सभी मार्केट बंद थे, और सब को डल था कि 5 लाक की भीड कहीं मुमबई में कुछ ना कर दे, और यहाँ तक कि दो लड़किया सर ना ही साल सब थे, लेकर फिर भी उन्हें 21 तोपों की सलामी दे गई थी, जो भारत में सिर्फ लाष्टपती और प्रदानमंतरी को दी जाती है, तो इसलिए आप से कहा रहा हो कि वो कोई पंद नहीं था उनके पास, फिर भी आप देखे कि पावरफुल बैखती रहे, और इनके अंतिम संसकार में आप देखेंगे लाल किष्ट, आडवानी, सुहसमा सुराज, अरोड जेटली, नितिन गड़करी, मैनका गांधी, पिफुल पटेल, सरत पबार, जैसे राजेता, मुके संभानी जैसे बिजनेसमेर और अभीताब बच्चन जैसे अभीडेता पहु आगया था, और यह फिल्म उनके जर्म दिन के रिलीज हुई थी, इसके बाद साल 2019 में, उनके जीमन पर एक और फिल्म ठाकरी बनाई गई थी, और ठाकरी आप देखेंगे कि हिंदी में भी है, तो आप जाकर देख सकते हैं, और जिसमें आपने देखा हुगा कि बाला साब ठाकरी का क्रिदार नमाजुद्दी सिंदिकी ने निभाया हुआ था, तो यह रही है आप देखी हिंदुत बादी नेता की, यानि कट्टर हिंदुत बादी नेता, और जो अपने आपको एक सेर कहते थे, समझ रहें हैं आप लोग, तो और भी बताईए आपनों किसी और व